दोस्तों ये है हमारे पास Samsung Galaxy A23 5G and Galaxy F23 5G और आज की इस video में हम करने जा रहे हैं इन दोनों फ़ोन के बीच एक Full Comparison. तो दोस्तों यदि आप इन दोनों फ़ोन में से किसी फ़ोन को लेकर कंफ्यूज हैं तो हम आपको इस video के जरिए बताएंगे कि आपको किस फ़ोन में अच्छा Camera, अच्छा Hardware एंड अच्छी Display देखने को मिलती है। तो प्लीज़ video में बने रहेगा एंड तक। सबसे पहले अगर बात करें दोनों फ़ोन की डिज़ाइन की, तो Galaxy A23 में आपको कोई नया डिज़ाइन देखने को नहीं मिलता है। वही Galaxy A23 4G जैसा ही आपको यहाँ पर डिज़ाइन देखने को मिलता है। अगर बात करें F23 5G की डिज़ाइन की, तो यहाँ पर आपको बैक पर फ्लैट डिज़ाइन देखने को मिलती है। बिल्ड क्वालिटी की अगर बात करें तो दोनों ही फ़ोन प्लास्टिक की बॉडी के साथ आते हैं। इसके अलावा जो फ्रेम है वह भी आपको दोनों फ़ोन में प्लास्टिक का देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के मामले में दोनों फ़ोन आपको बिल्कुल सिमिलर से देखने को मिलते हैं। अब दोस्तों दोनों फ़ोन की वेट एंड थिकनेस की बात करें तो दोनों फ़ोन में आपको 8.4 mm की थिकनेस एंड दोनों फ़ोन में यहाँ पर आपको वेट भी सिमिलर सा 198 ग्राम के आसपास देखने को मिलता है। तो वेट एंड थिकनेस के मामले में भी मुझे ये फ़ोन दोनों फ़ोन सिमिलर देखने को मिले हैं। अब दोस्तों दोनों फ़ोन की अगर Display की बात की जाए तो दोनों फ़ोन में आपको 6.6 इंच की Full H D plus I P S L C D screen देखने को मिलती है। F23 में आपको T F T L C D screen देखने को मिलती है, तो वहीं A23 5G में आपको I P S L C D screen देखने को मिलती है। दोनों फ़ोन में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। तो Display क्वालिटी में कोई बड़ा आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। ज़्यादातर कंडीशन में आपको Display दोनों फ़ोन की बिल्कुल सिमिलर देखने को मिलेगी। आउटडोर विजिबिलिटी में भी दोनों फ़ोन की जो ब्राइटनेस है वह ऑलमोस्ट सिमिलर सी ही देखने को आपको मिलेगी। तो Display क्वालिटी भी दोनों फ़ोन की आपको बिल्कुल सेम देखने को मिलती है। अब यहाँ दोनों फ़ोन के अगर Hardware की बात करें तो Galaxy A23 5G में आपको मिलता है Snapdragon 695 octa core CPU। यहाँ पर आपको एड्रीनो 619 GPU मिलता है। यह फ़ोन Android 13 के साथ वन you आई 5.0 पर रन करता है। वहीं Galaxy F23 5G में आपको Snapdragon 750G octa core CPU मिलता है। यहाँ पर भी आपको एड्रीनो 619 GPU मिलता है। यह फ़ोन अपडेट के बाद Android 13 के साथ वन you आई 5.0 पर रन करता है। अगर स्पीड परफॉर्मेंस की बात की जाए तो इन दोनों फ़ोन का मैंने एक स्पीड टेस्ट Comparison पहले ही इस चैनल पर डाल दिया है, वहां से आप देख सकते हो। फिर भी अगर स्पीड टेस्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको Galaxy A23 slightly faster देखने को मिलता है as compare to Galaxy F23 5G, क्योंकि Galaxy A23 5G में जो Hardware मिलता है वह 6 नैनोमीटर पर वर्क करता है, वहीं F23 5G में जो Hardware मिलता है वह 8 नैनोमीटर पर वर्क करता है। तो यहाँ स्पीड टेस्ट परफॉर्मेंस में या स्पीड में आपको थोड़ा सा Galaxy A23 5G fast देखने को मिलेगा। अब दोस्तों दोनों फ़ोन के अगर कैमरास की बात करें तो Galaxy A23 5G के रियर पर आपको क्वाड रियर Camera सेटअप देखने को मिलता है, तो वहीं Galaxy F23 5G के रियर पर आपको ट्रिपल रियर Camera सेटअप देखने को मिलता है। बात करें सबसे पहले Galaxy A23 5G की, तो यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल का मेन Camera देखने को मिलता है, 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर एंड 2 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको मैक्रो लेंस देखने को मिल जाता है। इसके रियर से आप Full एच डी तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। वही बात करें Galaxy F23 5G की, तो यहाँ पर भी आपको 50 मेगापिक्सल का मेन Camera देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस एंड 2 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको मैक्रो लेंस देखने को मिल जाता है। इसके रियर से आप 4K तक का वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। बात करें दोनों फ़ोन के फ्रंट कैमरे की, तो दोनों फ़ोन के फ्रंट पर आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी Camera देखने को मिल जाता है। अगर दोनों फ़ोन की पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो मुझे यहाँ पर Galaxy F23 5G की पिक्चर ज़्यादा अच्छी देखने को मिली है as compare to Galaxy A23 5G, क्योंकि डायरेक्ट सनलाइट में भी आपको अच्छी डिटेलिंग F23 5G में मिलती है। इसके अलावा इंडोर कंडीशन में भी आपको F23 5G में अच्छी डिटेलिंग के साथ थोड़े अच्छे कलर्स भी देखने को मिले हैं। इसके अलावा कलर्स और डायनामिक रेंज भी आपको Galaxy F23 5G की पिक्चर्स में काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है as compare to Galaxy A23 5G। तो कैमरे के मामले में मुझे यहाँ पर F23 5G थोड़ा बेहतर देखने को मिला है। अब बैटरी की बात करें तो दोस्तों दोनों फ़ोन में आपको 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है। फास्ट चार्जिंग की बात करें तो दोनों फ़ोन में आपको 25 वाट की फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलती है। तो बैटरी परफॉर्मेंस के मामले में आपको दोनों फ़ोन बिल्कुल सिमिलर देखने को मिलेंगे। फिंगरप्रिंट सेंसर की बात की जाए तो यहाँ पर आपको दोनों फ़ोन के पावर बटन में फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों दोनों फ़ोन के स्टोरेज एंड प्राइस की बात करें तो Galaxy F23 5G का four G B RAM and one twenty eight G B वाला फ़ोन आपको मिलता है चौदह हज़ार रुपये में, तो वही six G B RAM and one twenty eight G B वाला फ़ोन आपको मिलता है पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास। अब बात करें Galaxy A23 5G की, तो इसका six G B RAM and one twenty eight G B वाला फ़ोन आपको मिलता है तेईस हज़ार रुपये में, वहीं eight G B RAM and one twenty eight G B वाला फ़ोन आपको मिलता है पच्चीस हज़ार रुपये में। तो दोनों फ़ोन के प्राइस में आपको काफ़ी बड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है। अगर दोनों फ़ोन के सिक्स जी बी रैम वाले फ़ोन की बात करें तो यहाँ पर आपको आठ हज़ार रुपये का डिफरेंस पूरी तरह से देखने को मिलता है। F23 5G का सिक्स जी बी वेरिएंट आपको पंद्रह हज़ार रुपये में देखने को मिलता है, तो वहीं A23 5G का सिक्स जी बी वेरिएंट आपको मिलता है तेईस हज़ार रुपये में। तो दोस्तों बस यही था आज की इन दोनों फ़ोन के Full Comparison की वीडियो में। अगर ओवरऑल इन दोनों फ़ोन को देखा जाए तो थोड़ा सा फास्ट आपको स्पीड परफॉर्मेंस में Galaxy A23 5G देखने को मिलता है। इसके अलावा कैमरे में आपको F23 5G थोड़ा सा अच्छा देखने को मिलेगा। बाकी सब कुछ चीज़ें दोनों फ़ोन में आपको बिल्कुल सिमिलर सी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों बस यही था आज की इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर इन दोनों फ़ोन के लिए आपके पास कोई सुझाव या कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।